हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं जितेंद्र और आप देख रहे हैं Edupedia Train Your Brain. जैसा कि मैंने अपने इंट्रो वीडियो में कहा था कि मैं समय-समय पर वेरियस ओलंपियाड्स और इम्पोर्टेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के बारे में आप लोगों से जानकारी साझा करूंगा। तो इस कड़ी में सबसे पहले मैं Tallentex 2023 के बारे में बताना चाहूँगा। ये exam L N career institute Kota के द्वारा कंडक्ट किया जाता है और ये क्लास फाइव से क्लास टेन तक के बच्चों के लिए है। ये एग्ज़ाम नाइन्थ अक्टूबर और सिक्सटीन अक्टूबर को शेड्यूल्ड है। इसका रजिस्ट्रेशन आप लोग एग्ज़ाम से वन वीक पहले तक करा सकते हैं। वैसे तो बहुत सारे अच्छे और स्टैंडर्ड एग्ज़ाम अवेलेबल है, बट ये एग्ज़ाम अपने आप में यूनिक है। यूनिक इसलिए because examination के बाद इसमें बच्चों को क्वेश्चंस पेपर, उसके आंसर्स की के साथ साथ ओ एम आर सीट की एक कॉपी बच्चों को अवेलेबल कराई जाती है, जो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। Because examination hall में किस तरह की गलतियां बच्चों से होती है, कभी कलरिंग मिस्टेक होते हैं, कभी डबल सर्किल हो जाते हैं या कोई सर्किल स्किप हो जाता है, इस तरह की गलतियों का एनालिसिस वो ओ एम आर सीट देखने के बाद ही कर सकते हैं। तो जब वो बच्चे इस चीज़ को रियलाइज़ करते हैं तो वो नेक्स्ट एग्ज़ाम के लिए अपने आप को बेटर तरीके से प्रिपेयर कर पाते हैं। सेकेंडली, ये एग्ज़ाम उन बच्चों के लिए और भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है जो एल नेक्स्ट सेशन में एल एन के किसी कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं, चाहे वो ऑफलाइन हो या ऑनलाइन, because इस एग्ज़ाम के थ्रू वो नेक्स्ट कोर्स में अप टू 90 परसेंट तक की तक का scholarship क्लेम कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें जो टॉप रैंकर बच्चे होते हैं वेरियस क्लासेस के, उनको अप टू वन लैक्स रुपीज़ तक का cash Award भी दिया जाता है। एक और बात, इस एग्ज़ाम की जो खासियत है, जो दूसरे ओलंपियाड्स या किसी भी जो इंस्टीट्यूट्स हैं लाइक आकाश, फिटजी, जो उससे डिफरेंट है कि ये जो cash Award देते हैं बच्चों को, इसके लिए एल एन के किसी भी प्रोग्राम में एडमिशन लेना कंपलसरी नहीं है, जो बाकी किसी एग्ज़ाम्स में नहीं है। आकाश या फिटजी में अगर आपको cash Award मिलता है, आप विन भी करते हैं, तो आपको उसे क्लेम करने के लिए उनके किसी न किसी कोर्स में आपको एडमिशन लेना पड़ेगा, बट यहाँ बिल्कुल ऐसा ऐसा नहीं है। सेकेंडली, इस इस एग्ज़ाम के थ्रू जो एल एन का एक स्टार बैच है, स्टार बैच के नाम से वो बेसिकली बच्चों को पढ़ाते हैं, जो क्लास सिक्स ऑनवर्ड्स होता है। पहले ये क्लास सेवन से होता था, अब ये क्लास सिक्स से स्टार्ट हो गया है। तो स्टार बैच का फॉर्मेशन होता है Strat batch के बारे में मुझे लगता है कि इन्फॉर्मेशन शायद आपको कहीं भी ना मिले, किसी भी वेबसाइट या एलन के वेबसाइट पे भी नहीं होती है। मैं आपको इसके बारे में इसलिए बता सकता हूँ because uh, मेरा बेटा क्लास एट में है और वो पिछले वन एंड हाफ ईयर से Strat batch का स्टूडेंट है। Because uh, मेरा बेटा क्लास फाइव से Tallentex का exam दे रहा है एंड एवरी ईयर उसने 90 परसेंट scholarship गेन किया है along with some cash awards. Last year भी उसने Tallentex 2022 में ऑल इंडिया रैंक 13 अचीव किया था और जिसमें उसे टेन थाउजेंड रुपीज़ का cash Award मिला था। Strat batch की बात करूँ तो Star batch basically all over India से जो Tallentex exam में जो बच्चे टॉप रैंकर्स होते हैं उनमें से कई बच्चों के साथ पर्सनली इंटरेक्ट करने के बाद कुछ बच्चों को सिलेक्ट करते हैं अराउंड थर्टी टू फोर्टी एंड उसके बाद Strat batch का फॉर्मेशन होता है। और इन Strat batch के बच्चों को जो एलन की बेस्ट फैकल्टी होती है, जो पर्टिकुलरली जेई एडवांस, जेई या फिर नीट के बच्चों को प्रिपेयर कराती है, उन फैकल्टीज़ का गाइडेंस मिलता है। तो इसमें कोई डाउट नहीं है कि Strat batch में इंटर करने के बाद बच्चों के परफॉर्मेंस में काफ़ी इम्प्रूवमेंट होता है। Because जब से बेटा एलन के Strat batch में जुड़ा है उसके बाद कई ऐसे national olympiads like S O F का I M O होते हैं, एन एस ओ है या यूनिफाइड काउंसिल का N S T S C, इन कई एग्जाम्स में बेटे ने all all India rank one achieve किया है। तो डेफिनेटली Strat batch काफ़ी अच्छा बैच है और उस Strat batch में जाने के लिए जो गेटवे है वो सिर्फ एक यही एग्ज़ाम है जिसके थ्रू आप अपने बच्चे को Strat batch तक पहुंचा सकते हैं। अगर मैं इसके सिलेबस की बात करूं इन एग्ज़ाम्स की, तो इसमें कुछ भी डिफरेंट नहीं है। जो एन सी ई आर टी या C B S E, I C S E board के जो नॉर्मल सिलेबस होते हैं कॉरस्पॉन्डिंग क्लास के, वही सिलेबस होता है, उससे बाहर क्वेश्चंस नहीं होते हैं। हाँ, लेकिन कुछ कॉन्सेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चंस ज़रूर आते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चंस बुक से नहीं लिए जाते। ये इस एग्ज़ाम की एक अच्छी बात है। अगर क्वेश्चन पैटर्न की बात करूँ तो class I think eight onwards या अप टू क्लास फाइव से एटी क्वेश्चंस होते हैं जो बच्चों को दो घंटे में सॉल्व करने होते हैं। एनफ टाइम है, अगर बच्चे का कॉन्सेप्ट क्लियर है तो वो इसको ईजिली अटेम्प्ट कर पाते हैं। इन एग्ज़ाम्स में हाई स्कोर करने के लिए एक राइट अप्रोच का होना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में भी मैं आप लोगों से चर्चा करूंगा, लेकिन जो अपने नेक्स्ट वीडियोस में मैं इस पे विस्तारपूर्वक चर्चा करूंगा। इसके अलावा जो एंथे का, आकाश का जो एग्ज़ाम होता है, एंथे एंड फिटजी का एफ टी आर ई या बिग बैंग एग्ज़ाम्स होते हैं, इसके बारे में भी मैं आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन अपने नेक्स्ट वीडियोस में लेके आऊँगा। तो इस तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए जुड़िए हमारे साथ at Edupedia train your brain पे। तब तक के लिए धन्यवाद।